हुए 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 है दित här है दे शिटर आ गई है अपका मेट्िक्स हो गया है आपका लेनियर प्रोग्रामींग हो गया है आपका क्याल्कुलस इंड पर है मतलब कि एडवांस आपके आज्प Talking पर आज होने वाला है और एक ही नूट रह जाएगा आपको mathematics of finance और एक में नहीं बहुत है उसके लिए फंद्रस अठारा क्लासे इस करें मच्छ इस कोशन को कि अब आपको फोल्डर में है बच्चे वाच चेक कर लीजेगा हां जी देखिएगा चले आज मैं यह बार चेक कर लूँगा लीजे प्रोग्रामिंग की क्लासे सबसे पहले लेक्सिर जो स्टार्टिंग में हुआता ना आपका यह हुआता मैक्टिस इंडिटर्मिनेंट्स और यह और मैं फिर से बता रहा हूं आपका समेस्टर फोर में बि पताने कितने लेक्सर चलेगे इसमें यह किताब है एक टॉपी कवर करवाई रहा हूं मैं आपको पढ़ा रहा हूं आप इस बात को समझी चुके हैं कि अपनी तरफ से हर टॉपी को कवर किया जा रहा है कुछ भी छोड़ने की कोशिश नहीं है जो बिजनस स्टार्टिक से इससे डबल है और वह कंपसिदी सब्जेक्टा पर कोई चोईस है नहीं लेकिन हाँ एक बात आपको यह भी बोलनू कि वह एक ऐसा सब्जेक्ट है क्योंकि आपने स्टैट्स थोड़ा बहुत जब भी किया था 12 वगरा में तो वहां पर बेसिकली ना आपको प्लस करना रू 40% आप ले लिजिए 40-30% ले लिजिए डिफिकल्टीस लेवल में 40% है लेकिन स्लिबस इतना ज्यादा है फॉर्मले बहुत बड़े-बड़े हैं उसके लिए मैं आपको बता जीता हूँ कि जैसी मैं आपको कोर्स वांड़ करूँगा बिजन स्टार्ट कर दूँगा आपक जिए तो डेड़ महना ही मिलेगा पढाने के लिए क्योंकि आप लोग अभी एक्टिव हो रहे हैं और अभी आपका एक्जाम से आप डेड़ महने दूर हैं तो डेड़ महने के अंदर आप जानते हैं कि फिर वह स्लिबस पूरा नहीं होगा एक लिस मैं पहले भी अगर शुरू कर दूंगा उसके नेक्स्टे से उससे पहले तो नहीं पढ़ा सकता उससे नेक्स्टे से पढ़ाना शुरू कर दूंगा आपको कि है हंजे देखिए X 1, आपके पास में यह P 1 है, और यह 2, और यह आपके पास से 2 है, ठिक है, देखिए जड़ा, तो आपके पास मेंników ङेरे ले रहें आप, मार्जन डिमार्ट फंक्छन क्या पूछँ रहा आप से, marginal demand function with respect to बैले किसका कौन से function का demand function marginal demand function बैले किसका कौन से देखिए चले कोशन देखते है marginal demand function marginal demand function में अगर आप देखते हैं तो आपके पास में demand function है एक्स वन इक्वल्स टू पी वन माइनेस टू ए देश टू पावर फोर पी टू अब यहां पर आफ फर्स्ट demand function बिद रिस्पेक्ट टू पी वन तो आपको derivative लेना है एक्स वन डिमांड फंक्शन का बिद रिस्पेक्ट टू पी वन तो पी वन को आप पस सिंप्लिफाई करेंगे बाकि चीजें आपके लिए आजा constant number होगा तो माइनेस टू पी वन और माइनेस टू अर बाकि चीजे तो आपके लिए constant नंबर है this one clear बचे अब सिमिलर इसी तरीके से आप क्या करेंगे सेम करेंगे सब कुछ सेम रहेगा बस क्या रहेगा बिद रिस्पेक्ट टू पी टू सेम फंक्शन तो आपके पास में एक्स वन फंक्शन है पी वन माइनस टू इन्टू इस्टू पाबर फोर पी टू तो डेरिवेटिव लेंगे आप एक्स फंक्शन का बिद रिस्पेक्ट टू पी टू तो पी बन का तो कोई रोल यह नहीं है इसको तो आजट रहने देंगे अब ए रिस्पवार सम्थिंग ऑल्वेस इस्टू आवर सम्थिंग बट अगर वह एक्स नहीं है कुछ और है अगर पी की रिस्पेक्ट में करें पी नहीं है अब कुछ हो रहा है तो अकोडि रिष्ट पावर 2x ही रहेगा लेकिन जब x कोछ और आ गया तो आपको इसका भी derivative लेना पड़ेगा तो यहां पर 2 आ जाएगा यह आपको याद है basic rules में मताया थे आपको इसलिए e-rish to power something का derivative यह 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 बट e-rish to और p2 नहीं है न 4p2 है तो इसका भी derivative लेंगे तो क्या जाएगा आपके पास में 4 क्योंकि अगर आपके पास में आप 4x का differentiation ले रहे हैं with respect to x तो यह तो हड़ जाता न 4 ही तो रहेगा आपके पास में पर बिस इस पर तो पी टू ले रहा हूं तो पी टू हड़ जाएगा 4 ही तो रहेगा हमारे पास में तो स्वाल करते हैं क्या है हमारे पास में पी वन पी वन पी वन माइनस टू इंटू e-rish to power 4p2 डिस वर क्लेर है बच्चे ए फोर्थ अब हम बात करते हैं marginal demand function बात कर्शि कर्द अ स्वाल में Bu प्यूच प्रीट गूट प्रटि ए रिपादेलश प्रीटी उस्टेटी प्रीट प्रीट पवborgन प्रीट लिए रेगाँ लूट अब X2 कोमेटी के डिमांड फंक्शन हमारे पास में है बच्चे P2 माइनस 5 E देश्ट टू पावर 6 P1 तो आप डेरिवेटिव ले रहे हैं किस डिमांड फंक्शन का X2 का भी रिस्पेक्ट टू P1 तो बस P1 दो फोकस करेंगे P2 आपके लिए constant number होगा तो P2 आपके लिए constant number है बस P1 पर तो E रिस्ट टू पावर something always derivative E रिस्ट टू पावर something होता है पर P1 के रिस्पेक्ट में बस P1 होना चाहिए बड़ P1 नहीं है कुछ हो रहे तो इसका भी derivative लेना पड़ेगा ना आपको मैं फिर बतबराएता हूँ P1 किसका 6P1 का मैं करके दिखाएता हूँ प्रड़ा साथ P2 रिस्ट टू पावर माइनेस 5 E रिस्ट टू पावर 6P1 और इंटू क्या जाएगा आपके पास में 6 हो जाएगा ख्लेरे बच्चे अब यहीं पर इसी तरीके से अगर आप कोशिंग कर रहे हैं विद रिस्ट टू पी टू तो डेरिवेटिव ओफ एक्स्टू फंक्शन विद रिस्ट टू पी टू तो हमारे पास में एक्स्टू दिमांड फंक्शन है इक्वल्स टू पी टू रिस्टू पावर माइनस 5 इन्टू ए रिस्टू पावर 6 पी वन यही सब कैल्कुरिशन आपका चेक होता है चलिए डेरिवेटिव ले रहे हैं आप किसका ले रहे हैं एक्स्टू फंक्शन का ले रहे हैं with respect to derivative P2, this one. तो आपके पास में P2 का derivative होगा, तो minus 5 और P2 और power minus 6 हो जाएगा, और आपके पास में e raise to power 6 P1, क्योंकि ये तो as the constant number 1 आपके पास में, this one. clear है बच्चे, अब आपको relationship, अगर आपको जानना है, relationship को समझना है, तो demand जिसका price किसी और का, तो demand x function है, तो price किसी और का, यहाँ पर, यह चलेगा, price किसी और का है, 2 का है, और demand पहले वाले का है, तो यहाँ पर result क्या आया है आपका, positive आया है, तो मतलब competitive goods है, यहाँ पर भी देखें, दोनों में similar ही होता है, यहाँ कुछ और, यहाँ कुछ और हुआ, यहाँ कुछ और हुआ, यह एक इनफ है, इस चीज़ को आंसे देने के लिए कि positive relation है, otherwise आप देखेंगे, तो यहाँ पर आपके पास में, एक्स्टू डिमांड है, price one है, तो यह भी कि आपके पास है positive है, तो कहें से भी आप इस पास को आप प्रूव कर सकते हैं, clear है, तो आपके पास में यह आपका competitive goods से substitute goods से हैं, clear है, समझ में आ गया है, बच्चे, जैसे 2013 में आया हुआ है, विकॉम में, ओनर्स में, कि the demand function of the two committee x1 x2 is equal to this, given है, और respectively x1 x are the quantities of the demand of x1 and x2 ठीक है, and the p1 p2 the price of the respectively, find the four partial elasticity of demand, and the determine whether the communities are competitive or complementary, तो elasticity of demand मैं already आपको करवाद चुका हूँ बच्चे, elasticity of demand का formula क्या होता है, बता यह तरह, derivative of x upon me with respect to price into p by x, elasticity of demand होता है न, और आप हमेशे इस बात का आप जहान रखेंगे, कि price elasticity of demand में आपके पास में demand function है, तो आपके पास में चार possibilities आ गई है, कि पहले committee की आपके पास में demand function है, और उसी के price के respect में आप derivative लें, और अगर आपके पास में, दूसरा आपके पास में की demand function पहले का price दूसरे के respect में ले लें, तो यह cross elasticity of demand हो गया, और cross elasticity of demand अगर आपका negative आज आता है, तो यह आपके पास में complimentary goods होगा, देखे समझे मेरी बात को, चलिए, पहले आप देख लिजे, मैं एक कुशिंग करवा करके सिज को proof कर देता हूँ, फ़र elasticity of demand का formula क्या होता है, वो देखेगा, elasticity of demand, हम और इड़ी पढ़ चुके इस topic को, तो ज़्यादा इसको lengthy नहीं खीचेंगे, हमारे पास में होता है, derivative of x function, with respect to price, into p by q, p by x, this one, clear है, अब यहाँ पर मैं, demand function कौन सा है मेरा, मैं इसको mention कर देता हूँ, कि मेरे लिए जो, demand function है, मैं कौन सा ले रहा हूँ, दो-दो demand function है, तो पहले one से short करते हैं, इस अभी तक करते हैं, demand function, तो लिख दीजिए, elasticity, elasticity of demand is x1 function, x1 function का निकाल रहे हैं, with respect to p1, अब उसी की demand है, उसी का price है, तो यह तो भी यह direct, elasticity of demand हो गया, दो तरगी, elasticity of demand होते हैं, direct और cross, direct में जिसकी price, उसी का demand, उसी का price, उसी का demand, निकाल लेते हैं, अब dxf1 dp कैसे निकाल लिए, तो मैं यहाँ पर x1 के रिस्पेक्ट में निकाल रहा हूँ, तो मुझे क्या चिए पहले, derivative of x1 function का ले रहा हूँ है, with respect to p1, और वो मैं ले सकता हूँ easily, तो मेरे पास में x1 function क्या है, x1 function मेरे पास में है, this one, x1 function is the, derivative ले ले लेते हैं, with respect to p1, लिख दे तो में x1 function को एक बार, वो है p1, raised to power minus 1.4, p2 raised to power 0.6, ठीक है, तो derivative of dx1 upon dp1 equals to, अब solve, क्योंकि यहाँ पर अगर आप ed निकाल रहे हैं, तो ed के लिए क्या formula बनेगा, dx1 upon dp1, यूसी के price respect में कर रहे हैं, into p1 by x1, अब आप यहाँ solve करेंगे, तो derivative लेंगे p1 के respect में, तो p1 के power में क्या हो जाएगा, यह पहले minus 1.4, p1 के power minus 1, आपके यहाँ लग जाएगा, minus 1 कर देंगे, तो minus 2.4, और p2 तो as a constant number है, this one, clear है बच्ची, यह तो direct elasticity of demand हो गया, अब मैं यहाँ पर elasticity of demand, स्थी भी निकाल सकता हूँ, यह तो यह direct हो गया, cross elasticity of demand, बहले हैं, elasticity of demand, elasticity of demand function, elasticity of demand function, elasticity of demand कौन सा ले रहे हैं, x2 या x1 कहीं ले लीजिए, कोई बात नहीं, but with respect to p1, अब देखे, demand p2, देखे, demand किसी और का है, price किसी और का है, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, cross elasticity, और इसमें community को identify करें, मैंने सिखाया हुआ है, आपको आपके elasticity of demand, cross elasticity of demand, जब price किसी और का, demand किसी और का होता है, अब cross elasticity of demand में, अगर मैं बात करता हूँ आपसे, तो basically आप यहाँ पर क्या निकालने जा रहे हैं, देख लिजेगा, derivative of, आपके ED का formula क्या होने वाला है, derivative of X2 function, X1 function with respect to derivative of P1, और जो price लिया है, वही price आएगा, जो quantity लिया है, वही quantity आएगी, clear है बच्चे, यह तो अब आपके पास में क्या है, यह पूरा ED निकाला है मैंने, ध्यान रखेगा, यहाँ पर क्या कर रहा है मैंने, इस तरफ यह अली value निकाल लिया है, पूरा result निकालो गया आप, तो एक top के पास में क्या गया, minus 1.4 P1 minus 2.4 P2 0.6 into P1, तो P1 की value क्या है हमारे पास में, पस P1 नहीं दिया हुआ है, upon में X1, X1 function क्या दिया हुआ है मेरे पास में, X1 function दिया हुआ है, P1 minus 1.4 into P2 0.6, तो P2 0.6 P2 0.6 तो वैसे कड़ गया, clear है, और 1.4 और यह P1, तो P1 में आपको पास में प्लस 1 कर दूँँगा, तो minus 1.4 हो जाएगा नहीं, प्लस 1 कर दूँगा तो, तो minus, क्योंकि P1 आपके पास है, P1 base same है, तो यह भी आपका, यह भी आपका कड़ जाएगा, तो क्या बच्चा आपके पास है, minus 1.4 आपका AD बच्चा, पर यह बास समझे या नहीं समझे बच्चे, चलि मैं इसमें एक बर और कर देता हूँ, यह बास समझे है, आपको पूरा फार्मला क्या है, यह तो DX upon DP आया था, पर P1 upon X1 लिखूंगा, तो P1 तो यह रहा X1 का function रख दिया, चीजें कड़ गई है, यहापर P1 है, इसको पर पावर कुछ नहीं है, तो आप एक ले लिजे, तो यह P1 और यह minus 2, तो पावर एड़ जागा, तो क्या बन जागा, P1 raise to power minus 1 by 4, तो यह भी आपका नीचे से यह कट गया, उसरब minus 1.4 यह तो बचा आपका, similar इसी तरह के से मुझे requirement है, किसका derivative of DX1 लेना है, with respect to derivative P1, तो चलिए, demand function of X1, X1 demand function क्या है मेरे पास में, X1 demand function ले लेते हैं, with respect to P1, और X1 demand function क्या है, मैं एक वर लिख दिता हूँ उसको, P1 minus 1.4, P2 0.6, अच्छा सवाल है, दुज़ा तेरह में आया हुआ है, चलिए, इसको लिख करेंगे derivative, तो किसके respect में derivative कर रहे हैं, sorry, P2 के respect में कर रहे हैं, आपके लिए as a constant number है, P2 में क्या होगा, power 0.6 नीचे आके multiply करेंगा, इसमें minus 1 करेंगे, तो P2 raise to power minus 0.4 हो जाएगा, आप देखें, पूरा AD अगर आप निकालते हैं, पूरा अगर आप AD निकालते हैं, तो क्या AD का formula क्या है, DX1, X1 और P2 ले रहे हैं, ठीक है बच्चे, cross velocity में, demand पहले का, price दूसरे का, तो price दूसरे का, और demand पहले का, जो चीज़ डिसाइड कर ले, वही चलेगा आपका, हाँ जी, तो मैं जी कह चेचे, DX1 upon P2, जो कि क्या है मेरे पास में, 0.6, P1 minus 1.4, P2 minus 0.4, इंटू, अब क्या चीए मुझे, P2 upon X2, तो P2 क्या है, P2 तो P2 है, और upon X1, X1 क्या है मेरे पास में, X1 मेरे पास में है, P1 minus 1.4, इंटू P2 0.6, clear है बच्चे, कुछ कट रहा है तो काट ये, इंटू कट गया आपके पास में, और यहाँ पर अगर आप देखते हैं, तो P2 और P2, इसमें एड करेंगे, तो क्या आजाएगा आपके पास में, minus 0.6, ये भी कट गया, तो क्या बचा, 0.6, तो ये positive आपका आया, cross वाला अगर आपका positive आजाए, direct तो always negative आएगा, उसको भी उपर चिंता मत कीजिए, क्योंकि एक community की price और उसकी demand में inverse relation होता है, always होता है, वो तो पता ही आपकोई कोई सी भी हो, तो वो तो हमें साथ direct में negative आएगा, लेकिन cross में अगर आपका negative आजाए, तो complimentary goods आए और positive आजाए, तो competitive goods है, clear है, तो cross वाले पॉजिटिव आगया, तो कौन सी goods है यह, यह competitive goods है, यह बासन में आपको आई बच्चे, clear है, add बच्चे देखिए जैसे की है न, यहाँ पर आपके पास में क्या है, P2, यहाँ पर आपके पास में, P2 raise to power minus 0.1, यह 1 है, तो minus 0.4 और power इसका 1 add हो जाएगा, क्योंकि base सेम है, तो power add हो जाएगा, तो क्या जाएगा, 0.6 हो जाएगा, तो 0.6 पहले त्यारे काटने के दिए, clear है बच्चे, समझ गए, अच्छे ocean है, इस ताइप के सवाल देखने को मिलते हैं आपको पेपर में, चली बच्चे, next classes में मिलते हैं, और practice करेंगे सवाल पर, आज थोड़ा सा, रहा था, थोड़ा content जादा था, जल्दी भी निकलना था, तो बट मैंने थोड़ा speed में पढ़ाया, next class में slowly slowly पढ़ेंगे, ठीक है, मिलते हैं बच्चे फिर next classes में, thank you बच्चो, thank you so much. एब बच्चे देख लेजिएगा, next classes में और भी question करवाऊँगा, और सवाल हैं आपके लिए, सुन्दर सुन्दर सवाल है, अगली कक्षा में सवालों करवाऊँ, फिर production function में करवाऊँगा, next classes में उम्मीद करते हैं, कि आपका खतम हो जागा, integration एक last topic रह जाएगा, फिर क्या class finished, मिलते हैं बच्चे next classes में,